दो साल में वो सारे लोग मर जाएंगे जिन्होंने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन ली है। जी हाँ दोस्तों, ये जो पोस्ट है ये अभी सोशल मीडिया पे वायरल चल रही है, जिसमें ये कहा गया है कि फ्रांस के एक मशहूर साइंटिस्ट और वायरोलॉजिस्ट जिनका नाम ल्यूश मॉन्टेनियर है, उन्होंने कहा है कि दो साल में वो सारे लोग मर जाएंगे जिन्होंने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लिया। यहाँ पर मैं आपको ये पूरी वीडियो दिखाऊंगा और देखेंगे हम इस वीडियो में कि क्या सच में दो साल में ये लोग मर जाएंगे जिन्होंने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन ली है। यहाँ पर कि अखबारों ने भी इस न्यूज़ को छापा है कि दो साल में वो सारे लोग मर जाएंगे जिन्होंने कोरोना वैक्सीन ली है। तो अब हम इनकी वीडियो देखते हैं जो कि ट्रांसलेटेड वीडियो है और देखते हैं कि क्या सच में उन्होंने ये कहा है। अपनी वीडियो में ल्यूश मॉन्टेनियर ये कहते हैं कि वैक्सीनेशन जो है, जो वैक्सीन की जा रही है, ये एक बहुत ही बड़ी गलती है और ये साइंटिफिक गलती भी है और मेडिकल गलती भी है और ये एक ऐसी गलती है जो अनएक्सेप्टेबल है, यानी जो नाकाबिल कबूल गलती है और हिस्ट्री जो है वो आपको ये दिखाएगी भी। ल्यूश मॉन्टेनियर का ये कहना है कि जो वैक्सीन ली जाती है वही असल में वेरिएंट्स बनाता है। ल्यूश मॉन्टेनियर आगे कहते हैं कि जो चाइना से आया हुआ वायरस है ये एंटीबॉडीज़ हैं और ये एंटीबॉडीज़ वैक्सीन से ही बनी हैं। फिर आगे ल्यूश मॉन्टेनियर ये कहते हैं कि वायरस क्या करता है, क्या वायरस मरता है या ये कोई नया रास्ता ढूंढता है। और यहाँ पर ये ये कहते हैं कि जो नए वेरिएंट्स हैं, यानी कोविड नाइन्टीन के जो नए वेरिएंट्स हैं, नए वायरस हैं, ये दरअसल वैक्सीनेशन का ही रिज़ल्ट है। यानी जब इंसान वैक्सीनेशन लेता है उसी वैक्सीनेशन के लेने से कोविड नाइन्टीन के नए वेरिएंट्स बने हैं। फिर उसके बाद ये एक इम्पॉर्टेंट बात ये कहते हैं, इनका कहना है कि अगर आप किसी भी मुल्क में देखोगे तो हर जगह आपको यही नज़र आएगा कि जहाँ पर जो वैक्सीनेशन का कर्व होगा उसी हिसाब का डेथ्स का भी कर्व होगा। यानी इसका मतलब ये है कि अगर आप वैक्सीनेशन ज़्यादा करोगे तो उसी हिसाब से आपको डेथ्स का कर्व भी है वो भी नज़र आएगा। तो जितना आप वैक्सीनेशन ज़्यादा करोगे उतना ही डेथ्स का कर्व भी ज़्यादा रहेगा। फिर आगे ये कहते हैं कि मैं इसको क्लोजली फॉलो कर रहा हूँ और इसके बारे में अपने इंस्टीट्यूट में पेशेंट्स के साथ एक्सपेरिमेंट्स भी कर रहा हूँ।
उन पेशेंट्स के साथ मैं ये एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ जो बीमार हुए हैं कोविड 19 का वैक्सीन लेने के बाद। फिर आगे ये कहते हैं कि मैं आपको दिखाऊंगा कि ये जो वायरस है ये वेरिएंट्स बनाता है और वो वेरिएंट्स बनाता है जो वैक्सीन को रेजिस्ट करते हैं। फिर आगे ये ये भी कहते हैं कि दुनिया के जितने भी साइंटिस्ट हैं वो इस बात को जानते हैं, लेकिन वो खामोश हैं और कुछ नहीं कह रहे। तो दोस्तों, जब हम इसकी वीडियो पूरी देखते हैं, पूरी वीडियो को देखने के बाद फिर ये वायरस से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं कि वायरस क्या-क्या करते हैं आगे। लेकिन इस वीडियो में ये कहीं पर भी नहीं लिखा है कि जो लोग वैक्सीन लेंगे उनकी मौत दो साल के अंदर अंदर जो है वो हो जाएगी। ऐसा इन्होंने इस वीडियो में कहीं पर भी नहीं कहा है। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम इंडिया या दुनिया के बाकी साइंटिस्ट्स या डॉक्टर्स की बात करें तो उनका कहना यह है कि ल्यूक मॉन्टेनियर जो है वो जो ये थ्योरी दे रहे हैं ये इनके अपने ख़यालात हैं, इनकी अपनी थ्योरी है जो वो रख रहे हैं और इनका फ़िलहाल ऐसा कोई भी सबूत उनके पास नहीं है। और जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है वो आ, इंसान के लिए सेफ़ है और इससे इंसान को आने वाले दिनों में कोई भी ख़तरा नहीं है। लोग जो है वो वायरस को ले सकते हैं क्योंकि ये एंटीवायरस सेफ़ है, ये बाकी डॉक्टर्स का कहना है। तो लास्ट में सवाल यही है, क्या ल्यूक मॉन्टेनियर की कही हुई बात को हम लाइटली ले सकते हैं? ल्यूक मॉन्टेनियर कोई आम शख्सियत नहीं है, ये वही शख्सियत हैं जिनको 2008 में नोबेल प्राइज़ मिला है एचआईवी वायरस पर रिसर्च के लिए। तो दोस्तों, यहाँ पर जो इन्होंने बात कही है वेरिएंट से रिलेटेड या वैक्सीनेशन से रिलेटेड, क्या गवर्नमेंट को इनकी बात को लेकर संजीदा होना चाहिए? बहरहाल ये एक सवाल है। लेकिन जब हम बाकी डॉक्टर्स की बात करते हैं या साइंस की बात करते हैं, वो इसकी इन जो जो इसने ये थ्योरी कही है उसको फ़िलहाल रिजेक्ट करते हैं। लेकिन सवाल फिर भी वही बनता है, ल्यूक मॉन्टेनियर कोई आम शख्सियत नहीं है। लेकिन फ़िलहाल ये बात भी यहाँ पर वाज़ेह हो गई आ, कि इन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा कि दो साल के अंदर अंदर उन लोगों की मौत होगी जिनको वैक्सीन लगा है, जिन्होंने वैक्सीन किया हुआ है। तो दोस्तों, ये थी एक इम्पोर्टेंट वीडियो वैक्सीनेशन से रिलेटेड और जो अफवाहें फैलाई जा रही थी कि ल्यूक मॉन्टेनियर ने कहा कि दो साल के अंदर इन लोगों की मौत हो जाएगी, तो।
मैंने ज़रूरी समझा कि आपके लिए ये वीडियो लाऊं और इस वीडियो में दिखाऊं कि क्या इन्होंने सच में ये कहा था। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेली वीडियोस अपडेट्स नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।